Hey guys, so monsoon आ चुका है और उसके साथ साथ hair fall का प्रॉब्लम भी हम लोगों का शुरू हो चुका है। मुझे तो बहुत ज़्यादा hair fall का प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं यहाँ पे आज आप लोगों को दिखाऊंगी मैं अपना monsoon hair fall routine के लिए क्या-क्या फॉलो करती हूँ। सो, सबसे पहला स्टेप में मैं ले लेती हूँ अनियन हेयर ऑयल, जहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ वाओ का जो black seed and onion hair oil है वो। ये अच्छा से मैं वीकली एक बार या दो बार मसाज तो अच्छा से हेयर पे ज़रूर कर लेती हूँ, नहीं तो मेरा hair fall का जो प्रॉब्लम होता है वो बहुत बढ़ जाता है। जब भी स्कैल्प सूख जाता है तभी hair fall मेरा बहुत ज़्यादा होने लगता है, इसीलिए मैं स्कैल्प को ज़्यादा ड्राई नहीं छोड़ती हूँ। मैं हमेशा स्कैल्प को एक प्रोटीन देने का कोशिश करती हूँ, be it oil, be it tea tree oil और any kind of essential oil. हमेशा स्कैल्प को अच्छा से मतलब एक uh, जो मॉइस्चर होता है वो रहना चाहिए हमेशा। और बालों का जो जो टिप होता है वो कभी भी मत भूलिए, नहीं तो स्प्लिटेंस बहुत ज़्यादा हो सकता है। बाल को अच्छा से सामने तरफ लाके अगर ये वाला मसाज आप लोग करोगे तो हेयर का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बहुत अच्छा तरीके से होता है। मेरे को तो बहुत अच्छा फ़ायदा होता है, तो इसीलिए मैं हेयर को थोड़ा सा सामने तरफ लाके अच्छा से हेड को मसाज कर लेती हूँ। इसमें क्या होता है, जो जो ब्लड सर्कुलेशन होता है हेयर में वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और अगर आप लोग हॉट ऑयल मसाज करें हो तो और भी अच्छा है। और इसमें जो क्या होता है, सामने तरफ बाल लग लेने पे जो पीछे का जो पूरा हेयर होता है ना, इसमें अच्छा से ऑयल लग जाता है। तो मैं अच्छा से हेयर को उल्टा करके पीछे तरफ से पूरा ऑयल को लेके ऐसे एक चोटी की तरह बांध लेती हूँ। और obviously do not use any kind of rubber band, because वो जब आप खोलोगे तो बहुत ज़्यादा hair fall उसके साथ हो जाएगा। इसीलिए मैं यहाँ पे यूज़ करती हूँ बहुत सॉफ्ट सा एक स्क्रंची जो सैटिन का होता है, तो इसमें hair fall होने का बिल्कुल टेंशन नहीं होता। और मैं हेयर को थोड़ा सा इसमें टाइटली बांधती हूँ, नहीं तो मेरा छोटा छोटा जो हेयर्स होता है, है तो वो साइड से निकल के आ जाता है, तो मुझे बहुत इरिटेटिंग हो लगता है। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा टाइट करके हेयर को बांध लेती हूँ। ज़्यादा टाइट मत करिए, नहीं तो hair fall ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद मैं थोड़ा लूज़ करके पीछे इस तरह से हेड को मसाज कर लेती हूँ, ताकि हेयर का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बहुत अच्छा से हो। फिर से मैंने यहाँ पे हेड हेड जो हेड बैंड था वो खोल लिया, because मुझे एक टॉनिक अप्लाई करना है। ये टॉनिक है रोज़मेरी ऑयल का एंड रोज़मेरी लीव्स का, जो मेरा हेयर को बहुत ज़्यादा ग्रोथ देता है। रोज़मेरी ऑयल विथ रोज़मेरी का जो लीव्स होता है उसको अच्छा से मैं बॉयल करके एक जो पानी है उसका मैं अच्छा से उसको एक पंप का बॉटल में डाल के, स्प्रे बॉटल में डाल के अच्छा से अपना हेयर में हफ्ता में एक बार यूज़ कर लेती हूँ। After applying the hair oil, oil को लगाने के बाद कुछ देर बाद मैं ये टॉनिक को अप्लाई करती हूँ। ये क्या करता है, मेरा हेयर को एक बूस्ट देता है एक्सट्रीम hairgrowth के लिए। Rosemary is one of the best best solution. तो मैंने यहाँ पे बाल को बांध लिया है। आधा घंटा से एक घंटा बाद मैं बाल को यहाँ पे धो लूँगी। उससे पहले एक सिल्क बॉनेट में मैं रोजमेरी का जो वाटर है वो लगाने के बाद थोड़ा सा लगा लेती हूँ ये बॉनेट को। इसमें क्या होता है, जो हीट प्रोड्यूस होता है वो हीट हम लोग का हेयर फॉलिकल्स खोलने के लिए बहुत काम आता है। ज़्यादा हीट मत दीजिए, ये एक बॉनेट टाइप का ही है, तो आधा घंटा से एक घंटा इसके लिए इनफ है, ये उससे ज़्यादा नहीं रखिए। थोड़ा सा यहाँ पे पानी भी लेती हूँ because hydration is also very important और हेयर को पानी का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है, जैसे कि हम लोगों का बॉडी को होता है वैसे सेम हम लोगों का हेयर को भी होता है। इसीलिए हमेशा अपने आप को हाइड्रेटेड रखिए। मैं हमेशा यही चीज़ बोलती हूँ, बी इट एनी सीज़न, हमेशा अपने आप को हाइड्रेटेड रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं अच्छा से अपना बालों को धो लूँगी बिकॉज़ ये ज़्यादा देर रखना नहीं चाहिए। मेरा ऑलरेडी हेयर बहुत ऑयली है, तो मैं हमेशा बाल को हेयर ऑयल लगा के आधा घंटा से एक घंटा ही रखती हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। अच्छा से बाल को गीला कर लीजिए पानी से। उसके बाद कोई हल्का शैम्पू, अगर डाइल्यूट करके यूज़ कर रहे हो या फिर डायरेक्ट यूज़ कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बायोलाज का जो हाइड्रा शैम्पू है वो, बिकॉज़ ये मेरा हेयर को एक डिफरेंट लाइक सिल्कीनेस देता है, तो इसीलिए मैं अभी ब्लाइंडली ये यूज़ कर रही हूँ विद स्कैल्प मसाजर। मैं कभी-कभी हाथों से मतलब हो जाता है मैं यूज़ कर लेती हूँ शैम्पू, नहीं तो स्कैल्प, स्कैल्प मसाजर ही मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ, बिकॉज ये क्या करते हैं, मैं अगेन जो बोलती हूँ, जो हेयर का ब्लड सर्कुलेशन है वो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए नाखून से ज़्यादा शैम्पू मत ल-, करिए, ये लाइक स्कैल्प का बहुत ज़्यादा खराबी करता है, इसीलिए एक स्कैल्प मसाजर होना बहुत ज़रूरी है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, ये आप ले लेना, नहीं तो जो हाथों से जो नाखून से जो हम लोग करते हैं ना वो स्कैल्प के लिए थोड़ा सा ख़राब ही करता है। सो हाँ, अच्छा से मैंने यहाँ पे बाल को धो लिया है after applying the shampoo. Oil था तो थोड़ा देर, दो तीन मिनट से ज़्यादा नहीं, बट थोड़ा देर छोड़ दीजिए शैम्पू को ताकि वो ऑयल को एक्सट्रैक्ट करके बाहर निकाल दें, नहीं तो मेरा ऑलरेडी स्कैल्प ऑयली है और ज़्यादा ऑयल चिपक के रहेगा तो और ज़्यादा ऑयली होगा और मुझे बहुत ज़्यादा पसीना होता है ये अगर तेल मेरा माथा में रह जाए तो, तो इसीलिए ज़्यादा देर मैं नहीं रखती हूँ। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ एलिब्लिस का जो हेयर मास्क है, अनियन हेयर मास्क, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। ये एक शिया बटर की तरह सॉफ्ट हेयर मास्क है, ये बहुत अच्छा से काम करता है मेरे हेयर को, लाइक लगता है मैंने स्पा किया है, इतना सॉफ्ट बना देता है। ये लिटरली एक मैजिकल हेयर मास्क है। मैं रिसेंटली ये ख़रीदी हूँ और मैं, मैं रिसेंटली इसको यूज़ कर रही हूँ। तीन चार बार यूज़ तो कर ही चुकी हूँ मैं, लेकिन ये मेरा फिफ्थ या सिक्स्थ यूज़ होगा, but I am really really very happy with this hair mask. ये तीन से चार मिनट रखने से ही काम हो जाता है, तो इट्स अ मस्ट।
for me. तो यहाँ पे मेरा बाल धो लिया है मैंने अच्छा से with hair mask and shampoo. तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्ट्रिक्स का जो हेयर सीरम है वो। ये बहुत अच्छा हेयर सीरम है, हेयर को और सॉफ्टनेस देता है। तो हेयर मास्क लगाने के बाद हेयर सीरम लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो मॉइस्चर होता है वो लॉक नहीं हो पाएगा। और ये हेयर सीरम में यूवी रे प्रोटेक्शन भी है। अगर आप लोग मतलब शैम्पू करके बाहर निकल रहे हो धूप में, उससे पहले अगर ये सीरम यूज़ कर लोगे तो ये अल्ट्रावायलेट रे से भी आपका हेयर को प्रोटेक्ट करेगा। सो या बहुत अच्छा हेयर सीरम है। स्ट्रिक्स का हेयर सीरम बहुत कॉमन है। So yeah this is my monsoon hair care routine. बहुत सिंपल है, बहुत ही इजी है, ऐसा कोई लाइक uh, मुश्किल काम नहीं है ये करना। हफ्ता में एक दिन या दो दिन बहुत इजी है। और हमेशा गाइज अपना हेयर को सूखने के बाद ही कोम्ब करो, नहीं तो पूरा बाल भीगा हुआ रहेगा और सारा बाल झड़ जाएगा। मैं यहाँ पे वुडन कोम्ब का यूज़ करती हूँ बिकॉज अगर आप लोग प्लास्टिक कॉम्ब यूज़ कर रहे हो फेंक दो, कभी मत यूज़ करो। प्लास्टिक कॉम्ब आप लोगों का बाल ख़राब कर देगा और हेयर का स्कैल्प के लिए बहुत ख़राब करेगा। सो या आप लोग देख सकते हो गाइस मेरा पूरा रूटीन कंप्लीट हो चुका है। और कभी-कभी हफ्ता में एक दिन या दो दिन में थोड़ा सा बाल को ट्रिम करती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, बिकॉज हफ्ता हफ्ता में इतने इतना बाल काटूंगी तो बाल रहेगा ही नहीं, छोटा हो जाएगा बहुत ज़्यादा। तो थोड़ा सा मैं स्प्लिट एंड्स अगर मुझे होता नहीं है स्टिल थोड़ा सा एंड में मैं कभी-कभी थोड़ा सा काट लेती हूँ to give myself a like makeover type का थिंग, तो थोड़ा सा बाल मैं काट लेती हूँ खुद से ही कभी-कभी। So yeah this is the final look and I am really happy with this routine. So guys I will suggest आप लोग भी यूज़ करो, बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा।
Hey lovelies, I hope you enjoyed the video. So ये रहा मेरा monsoon hair care routine. मेरा hairfall का प्रॉब्लम है, इसीलिए मैं ये जो रूटीन मैंने आज दिखाया है वही मैं फॉलो करती हूँ ट्वाइस अ वीक टू तीन बार, उससे ज़्यादा नहीं, twice to thrice a week, क्योंकि जो haircare जो पैक होता है वो दो बार से ज़्यादा हफ्ता में यूज़ नहीं करना चाहिए, बिकॉज हेयर पैक एक दिन ही इनफ होता है हफ्ता में यूज़ करना। सो, मैं भी ये सजेस्ट करूँगी कि आप लोग अगर ये पर्टिकुलर हेयर पैक यूज़ कर रहे हो, ये एक बार से दो बार ही हफ्ता में यूज़ करिए। मैं अनियन यूज़ ज़्यादा करती हूँ, इसीलिए मैं haircare का जो ऑयल है और haircare का जो पैक है वो दो ही मैं अनियन का रखी हूँ। सो, अगर आप लोग अनियन सूट करता है आप लोगों का hairfall के लिए तो बहुत अच्छा है, बिकॉज अनियन हेयर रीग्रोथ भी करता है और hairfall को भी स्टॉप करता है। सो, हाँ, मैंने जो भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे दिखाया है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग इजीली जाके वो प्रोडक्ट्स खरीद सकते हो। And all the products are very affordable and will be within your budget. So yeah ये एक अ, अच्छा चीज़ है। मैं जो भी प्रोडक्ट्स दिखाती हूँ बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली होता है, बिकॉज मुझे लगता है सबके लिए होना चाहिए ये products, not for certain particular like group of people, सबके लिए हो सकता है। जैसे कि मैंने हेयर का जो hair care का जो पैक दिखाया है that is only for rupees two fifty. अगर आप लोग दूसरा प्रोडक्ट्स देखोगे वो थोड़ा haircare का पैक का दाम ज्यादा होता है, एटलीस्ट 600-700, ठीक है। बट जो मैंने दिखाया है वो हर हेयर टाइप के लिए है। अगर आप लोग का dandruff इशू है, अगर आप लोग का hair fall हो रहा है, सब चीज़ के लिए वो हेयर पैक जो है वो यूज़ हो जाएगा। ऐसा कोई बात नहीं है कि सर्टेन पर्टिकुलर टाइप के लिए, for all hair types. So yeah, I hope you guys are liking our content and video. अगर वीडियो अच्छा लगा देन प्लीज़ लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, एंड चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel. And till then take care, bye bye. I hope to see you in the next video.